आखिर हिमांशी ने आसिम के सामने खोले अपने दिल के राज। आसिम को बताया चाव से सगाई तोड़ने की असली वजह। क्या आसिम को हिमांशी ने किया प्रपोज? तो आइए जानते हैं। बिग बॉस तेरह में asim riaz और himanshi khurana के बीच क्लोजनेस बढ़ती हुई देखी गई थी। फैमिली वीक में आए शेफाली जरीवाला के पति पराग त्यागी पहुंचे तो उन्होंने बताया हिमांशी ने अपनी सगाई तोड़ ली है और वो घर के बाहर आसिम का इंतजार कर रही हैं। वीकेंड का वार में हो सलमान खान ने भी इस बात को लेकर आसिम को टारगेट किया और कहा कि आसिम की वजह से ही हिमांशी की एंगेजमेंट टूटी है। अब पहली बार हिमांशी इस पर अपनी चुप्पी तोड़ती नजर आएंगी। हिमांशी जल्द ही शो के अंदर एंट्री करने वाली है। हमने आपको पहले ही बताया था कि बिग बॉस के घर में एक बार फिर फैमिली राउंड होगा। कंटेस्टेंट्स के घर वाले शो में तीन चार दिन रहेंगे और साथ ही कई टास्क में भी हिस्सा लेंगे। और ऐसी खबर आ रही है कि इसी दौरान हिमांशी घर में पहुंचेंगी और आसिम के साथ अपने रिश्ते पर कई खुलासे करेंगी। एंटरटेनमेंट पोर्टल स्पॉट बॉय के मुताबिक सूत्रों ने बताया कि हिमांशी शो में आसिम को लेकर अपने दिल की बात कहेंगी। साथ ही वो ये भी बताएंगी कि उन्होंने अपने मंगेतर चाव से क्यों रिश्ता खत्म कर लिया। ऐसी खबरें आ रही हैं कि ब्रेकअप के लिए आसिम को जिम्मेदार ठहराए जाने के लिए हिमांशी खुश नहीं है। अब हिमांशी इन सब बातों पर कई राज खोलती नजर आएंगी। इससे पहले himanshi khurana ने इस पूरे मामले पर एक ट्वीट किया था। हिमांशी ने लिखा था, मेरी निजी जिंदगी को जज करने का किसी को हक नहीं है। सिर्फ मैं इससे दो चार हो रही हूँ। ना आसिम गलत है और ना ही चाव गलत है। परिस्थितियां ही ऐसी हैं। सबके जिंदगी में बुरा समय आता है, बस हमारा लोगों के सामने है, इसीलिए इतना बवाल हो रहा है। सलमान ने आसिम को वीकेंड का वार में कहा था कि तुम्हारी वजह से हिमांशी और उनके मंगेतर का रिश्ता टूट गया है। मैंने तुमसे कहा था कि उसकी सगाई हो चुकी है और तुम्हें उससे दूर रहना चाहिए। तुम नहीं माने और तुमने उसे नेशनल टेलीविजन पर प्रपोज कर दिया। इस वजह से हिमांशी के मंगेतर ने उन्हें छोड़ दिया। हम्म, तो व्यूअर्स, आप फ्यूचर में आसिम हिमांशी को देखना चाहते हो? Do let us know your views. तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड विद अस।